नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel Sukhraj Machinery company and Nanakram machinery company में स्वागत है। दोस्तों, अब मैं आपका होस्ट GURKIRAT SINGH। दोस्तों, वैसे तो हम आपके लिए बहुत सारे बिजनेस लेकर आते रहते हैं। तो आज हम जो आपके लिए बिजनेस लेकर आए हैं उसकी मार्केट में बहुत डिमांड है और आप इसको एक आसानी से चला सकते हो। आप अपने घर में अपनी कोई भी किसी भी मंजिल पर चला सकते हो। उसकी कोई साउंड नहीं है, कोई आपको सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है और कोई भी चला सकता है। कोई लेडीज़ हो, कोई हो दसवीं बारहवीं की हो, कोई भी चला सकता है। इसके लिए कोई कंपलसरी नहीं है कि यही चला सकता है। और दोस्तों, और अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और नीचे जल्दी से नीचे जा नीचे जाकर सब्सक्राइब बटन दबाएं और साथ ही में बेल आइकन दबाएं, ताकि जो हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, आपके लिए जो नए नए बिजनेस आइडिया लेकर आए हैं, आपको सबसे पहले पता चल सके। दोस्तों, आज हम जो आपके लिए बिजनेस लेकर आए हैं उसका नाम है नोटबुक मेकिंग बिजनेस। दोस्तों, आप इसको रजिस्टर भी कह सकते हो, नोटबुक भी कह सकते हो, कॉपी, और कई खा कई लोग खाता भी कह देते हैं, खाता बुक भी कह देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो वैसे तो सबसे मेन तो होती है मशीन चाहिए, मशीन, और बाद में बाद में जो जो आपको साथ में सामान चाहिए, रॉ मटेरियल कहते हैं जिसको, वो क्या क्या चाहिए सबसे पहले मैं उसकी जानकारी दूंगा। फिर आपको आगे बताऊंगा मशीन का प्रोसेस क्या होता है, कैसे चलती हैं, और मैनुअल से लेकर ऑटोमेटिक का सबका कंपैरिजन साथ में सब कुछ बताऊंगा आपको। सबसे पहले हम आते हैं रॉ मटेरियल पर। जो ये नोटबुक बनी है आप देख सकते हो, ये जो आपको दिख रहा है ये इसमें कि एक तो लगा है कागज़, साथ में लगे है ये बाहर वाला टाइटल, साथ में और इसके साथ में लगती है एक पिन। दोस्तों, आ, हमें सबसे पहले चाहिए, ये देख सकते हो आप, एक गत्ता चाहिए, और ये आता है हमेशा डबल नोटबुक में ही। सिंगल में बनाओगे आपकी प्रोडक्शन कम रहती है, डबल नोटबुक बनाते हो प्रोडक्शन आपकी सीधी बात है डबल हो जाती है, ठीक है। और साथ में इसमें आपको चाहिए टाइट कागज़ जो होता है रॉ मटेरियल में, ये रूल हुआ पेपर आपको मिल जाता है मार्केट में। और जो बिना प्लेन लेना है और रू रूल हुए में सिर्फ दो रुपये का ही अंतर होता है, सिर्फ वो दो रुपया लेबर ही लेते हैं कि आपको करने के लिए, ठीक है। दोस्तों, आपने देख लिया है कि इसके लिए आपको एक तो ये बाहर वाला गत्ता जिसको टाइटल कह देते हैं, कवर कह देते हैं, और साथ में चाहिए उसके कागज़। जो कागज़ होता है, ये तो टाइटल तो एक ही लगना था, जो कागज़ है अंदर वाला उसको एक बार आप काउंट कर कर उसका अप्रोक्सीमेट वेट कर कर जो आगे वाले बंडल होते हैं उसको वेट कर कर ही बना सकते हो। उसका है कि आपका आसानी से बन जाते हैं अप्रोक्सीमेट वेट कर कर उसका वो जो बाकी बंडल है वेट के हिसाब से बना सकते हो, इससे कि आपकी प्रोडक्शन और ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। अब उससे नेक्स्ट वाला जो प्रेस प्रोसेस आता है फोल्डिंग।
इसमें कि कुछ लेबर होती है तो आपको वीडियो में दिख रहा है कि हाथ से लेबर फोल्ड कर दी है। और हमारे पास एक और मॉडल है अलग से, ऑटोमेटिक फोल्डिंग फोल्डिंग मशीन, उसमें आपको वो भी आपको साथ में स्क्रीन पर वीडियो शेयर हो रही है। उसको है कि बस आपको नॉर्मल ये कागज़ को टाइटल को रखना है, तो अपने आप फोल्ड कर कर वो नोटबुक को बाहर निकाल दे। इससे कि आपकी प्रोडक्शन और ज़्यादा बढ़ जाती है। जिसने नहीं भी लेनी वो उसके कस्टमर पर डिपेंड है, अगर उसका बजट है तो ले सकता है। बाकी है कि ये नोटबुक की क्वालिटी और बढ़ जाती है, प्लस प्रोडक्शन बढ़ जाती है, सबसे बड़ा ये काम है। और इससे नेक्स्ट वाला जो प्रोसेस आता है उसका नाम है स्टिचिंग। जो पिन लगाते हैं उसको स्टिचिंग कहते हैं। उसको है कि हमारे पास सब दो तीन मॉडल हैं इसके। पहला जो मॉडल है मैनुअल स्टिचिंग, जिसमें मोटर नहीं लगाता, पैर से आपको दबाना पड़ता है। वीडियो में देख सकते हो इसमें कि आपको कागज़ को आगे आगे करना है, पैर से दबाना है कागज़ को, सॉरी मशीन को। और जो उससे नेक्स्ट वाली मशीन आती है मोटराइज्ड स्टिचिंग मशीन, जिसको विकर भी कहते हैं हम। उसमें है कि आपका स्विच पैर पर लगा होता है, सिर्फ स्विच दबाना है और वो नोटबुक को आगे आगे करते जाना है। उसमें जितनी पिन आपने लगानी है वो लगती जाएंगी, स्विच जितने देर दबाओगे, ठीक है। और उससे आगे और भी ऑटोमेटिक भी है, वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। जो हमारे पास ऑटोमेटिक फुली ऑटोमेटिक जिसे कहते हैं मशीन्स हैं, उसके बारे में मैं लास्ट में बताऊंगा आपको। पहले आपको मैं बता रहा हूँ कि फर्स्ट जो मैनुअल और सेमी ऑटोमेटिक मॉडल्स के बारे में, ठीक है सर। और वीडियो अंत तक देखना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगी कि आपको पता चलेगा कि ये नोटबुक कैसे बनती है और आप कैसे काम कर सकते हो, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और जो स्टिचिंग में जो आपका रोल लगता है वो रोल भी हमारे से ही प्रोवाइड हो जाएगा। दोस्तों ये देख सकते हो कि आपका जो ये है कि स्टिचिंग होती है, जो ये नॉर्मल रोल लगता है, कोई पेन नहीं लगता है इसमें कि ये तेईस गेज की बाईस गेज की तार आती है जो जी आई वायर वो लगती है, ऐसा रोल आता है। आपको ये सीधा मशीन में फिट करना है, इससे आपकी स्टिचिंग भी हो जाती है। दोस्तों जो आपका नेक्स्ट जो प्रोसेस है उसको वो है कि एज स्क्वेयरिंग करना। उसमें भी हमारे पास दो तीन तरह के मॉडल हैं, जैसे ये देख सकते हो ये प्रेस हुई हुई है और एज स्क्वेयरिंग भी हुई है। इसमें जो पहला एक तो आता है जो नॉर्मल आता है सस्ता, जो अगर किसी के पास बजट कम है वो है कि मैनुअल मॉडल ले सकता है, दा प्रेस जिसे कहते हैं, दा प्रेस प्रेसिंग मशीन। वो आपको वीडियो में देख सकते हो, हाथ से उसको घुमाना पड़ेगा और सिर्फ ये कॉपी प्रेस हो जाएगा, एज स्क्वेयरिंग नहीं होएगा। अगर आपको एज स्क्वेयरिंग भी करनी है साथ में, उससे वो आता है automatic automatic fully hydraulic edge squaring machine. वो आपको वीडियो में दिखा रहे हैं हम कि उसमें है कि आपको ऑटोमेटिक एज स्क्वेयरिंग भी हो जाएगा, साथ में प्रेस भी कर देगा। उस वो है, उसमें स्किन सेंसर भी लगे हुए हैं, हाथ आगे करोगे मशीन नहीं चलेगा क्योंकि। और ये करने के बाद आपकी नोटबुक ऐसे दिखने को मिल जाएगी आपको, ये देख सकते हो वीडियो में। ये है कि जैसे ये तो मैं आपको दो नोटबुक दिखा रहा हूँ, ये प्रेस हो गई है पूरी। अगर नहीं प्रेस करोगे ऐसे नहीं होगी, ये देखो ऐसी फुली होएगी, ये फुली हुई है जैसे।
इसको अगर प्रेस कर दोगे तो ये ऐसे बन जाएगी, पूरी एयर निकल जाती है इससे पूरी, और साथ में जो राउंड होती है स्क्वेयर हो जाती है। वीडियो में आपको अभी भी दिख रही होगी कि ये पूरी हो गई। इस, और इससे अब जो नेक्स्ट वाला प्रोसेस है उसको हम कहते हैं कटिंग, जो है कि ये डबल कॉपी अब जो हमारी तैयार हो रही है, हम अब ऐसे इसको सिंगल सिंगल में करना है। तो उसका प्रोसेस है जो हमारे पास, उसकी भी मशीन्स है जो दो तीन तरह के मॉडल हैं। सबसे पहले जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ मैनुअल मॉडल के बारे में। वैसे तो वो फुली मैनुअल भी नहीं कह सकते, उसमें है कि मोटर लगी होती है, लेकिन मैं बताता हूँ कि आपको वो कैसे चलती है। उसमें कि सबसे पहले जो हमने नोटबुक रखना है, जो ऊपर से दाब आनी है वो हाथ से घेरनी घुमाना पड़ता है उसको। वो जब नीचे लग जाएगी तो फिर आपको है बाद में पीछे जो पीछे वाला जो गुनिया भी होता है उसको भी हाथ से घुमाकर आगे पीछे करना पड़ता है। और जो लीवर जो कटिंग ब्लेड ने नीचे आना है वो चलता मोटर से है, लेकिन आपको एक यहाँ पर राइट हैंड साइड पर लीवर दिया होता है, लीवर को आपको खींचना पड़ता है, फिर आपका कटिंग नीचे को आता है। लेकिन उसमें कि आपके स्किन सेंसर नहीं लगे होते। अगर उससे ऊपर वाला मॉडल चाहिए आपको, जिसका नाम है semi automatic paper cutting machine, दोस्तों उसकी भी हम आपको वीडियो दिखा दिखा देते हैं, ये स्क्रीन पर देख सकते हो। उसमें है कि आपको कुछ नहीं करना, बस आ, आपको नोटबुक को रखना है, सारा काम आप स्विचेस से ही कर सकते हो। उसमें है कि पीछे जो गुनिया है वो भी आपका स्विच से आ सकता है, जो ऊपर वाला दाब है वो भी स्विच से आएगा, जो नाइफ आना है वो भी स्विच से आना है, और सभी मोटर से चलती है मशीन। और उसमें है कि स्किन सेंसर भी लगे हुए हैं। अगर हमारे तो हाथ वैसे आप देख सकते हो दोनों हमारे टेबल पर होते हैं, अगर कोई तीसरा आदमी भी दूसरा आदमी भी आप आगे हाथ कर दे तो आपका वो मशीन चलेगा ही नहीं। तो स्किन सेंसर लगे हुए हैं, उससे आपकी मशीन आपकी रुक जाएगी, मशीन उतनी देर नहीं चलेगा जितनी देर हम हाथ पीछे नहीं करेंगे। और उससे एक और ऊपर मॉडल जो आता है फुली ऑटोमेटिक और fully hydraulic automatic paper cutting machine. उसमें है कि आपका कंप्यूटर लगा होता है स्क्रीन पर, आप देख सकते हो मशीन के ऊपर वीडियो दिखा रहे हैं, मशीन के ऊपर प्रोग्राम लगा हुआ है। उसमें आपका जो नोटबुक का ये साइज है, साइज भरोगे आपका तो वो है कि वन टाइम आपको कटिंग हो जाता है सारा। और ये है कि वो भी सारा स्विचेज है, उसमें भी स्किन सेंसर लगे हुए हैं, आप देख सकते हो। वन टाइम नोटबुक रेडी हो जाती है। जो सेमी ऑटोमेटिक और मैनुअल में है, पहले एक साइड काट कर सभी की रखनी पड़ती है, बाद में दूसरी साइड काटते हैं हम। ऑटोमेटिक में ये नहीं है, ऑटोमेटिक में वन टाइम आपकी नोटबुक रेडी होकर बाहर निकल जाएगी। इसकी प्रोडक्शन भी दोनों मॉडल से डबल है, ठीक है। तो अब ये तो आपको मैंने बता दिया कि नोटबुक बनती है कैसे है। और अब हमारे पास ये हमने बताया, मैंने सिर्फ मैनुअल और ऑटोमेटिक सेमी ऑटोमेटिक के बारे में। दोस्तों हमारे पास जो ऑटोमेटिक मॉडल है जिसमें आती है थ्री इन वन मशीन, इसमें होती है पिनिंग भी हो जाती है, साथ में फोल्डिंग भी साथ में हो जाती है और एस्केरिंग भी साथ ही में हो जाती है। दोस्तों आपको इसमें है कि सिर्फ ये आप जैसे कागज़ और टाइटल देख सकते हो, हमें सिर्फ इसको ऐसे नॉर्मल हमें मशीन में रखना है सीधा ही, कोई फोल्ड नहीं करना, कुछ नहीं करना।
एक आदमी की जरूरत है बस, वो तीनों का काम एक ही आदमी कर सकता है। तीनों आदमी का फोल्डिंग भी जो करनी है वो भी अलग आदमी नहीं चाहिए, एस्केरिंग के लिए भी अलग आदमी नहीं चाहिए, स्टिचिंग के लिए भी अलग आदमी नहीं चाहिए हमें। सिर्फ एक ही आदमी ने ये कागज़ और टाइटल लेना है, यहाँ पर रख देना है। वीडियो में आप देख सकते हो टाइटल कागज़ रखा है, अपने आप पिन कर कर फोल्ड भी हो रहा है साथ ही में, और एस्केरिंग भी साथ में हो रहा है, कर कर अपने आप नोटबुक को बाहर रखी जा रहा है। सिर्फ उसके ये है कि इससे आपकी प्रोडक्शन भी है जो दो चार सौ कॉपी पाँच सौ कॉपी का एक घंटे इंक्रीज हो जाती है। और, और इसमें है कि स्पीड वेरिएबल वेरिएबल भी हो जाती है। ये जो मैंने पाँच छः सौ का है स्लो स्पीड पर कर का है, जब आदमी रूटीन बढ़ जाती है, हाथ उसका पूरा सेट बैठ जाता है मशीन पर, फिर है कि यार पंद्रह सौ कॉपी पर घंटा बढ़ जाती है। दूसरे मॉडल में जैसे नोटबुक नौ सौ सेमी ऑटोमेटिक में बने नौ सौ से हज़ार कॉपी एक घंटे में, मैनुअल में बन रही है छः सात सौ कॉपी एक घंटे में। इसमें है कि आपकी छब्बीस सौ से सताईस सौ कॉपी आपकी एक घंटे में निकल जाती है आराम से। जो है कि और इसमें है कि आप कितनी पिन लगानी है सारा टच स्क्रीन पर दे, सेट कर सकते हो, स्पीड उसकी कम ज़्यादा कर सकते हो, और सब कुछ आप टच स्क्रीन लगी उससे ही सारा आप मशीन को कंट्रोल कर सकते हो। ये कोई इसमें आपको मैकेनिकली काम ज़्यादा नहीं है। बाकी जो भी हमारा सब कुछ होएगा, आप जब मशीन हमारी परचेज़ करोगे जो ये नोटबुक की, आपको पूरा बताकर आएगा हमारा इंजीनियर, इंस्टॉल कर कर ट्रेनिंग देकर आएगा मशीन को कैसे चलाना है। कोई चाहे कोई भी मॉडल आप ले लीजिए, हमारा इंजीनियर आपके पास आएगा ही आएगा। ऑल ओवर the world जहाँ भी मशीन जाएगी आपको सिखाकर आएगा पूरा कैसे नोटबुक बनती है, पूरा आपको ट्रेनिंग देकर आएगा। दोस्तों आपको मैंने बता अब तो बता दिया थ्री इन वन का जो प्रोसेस है एस करिंग तक का। उसके बाद में जो कटिंग है जो आपको पहले वीडियो में बताया वही सेम प्रोसेस है। आप चाहे उसमें मैनुअल भी ले सकते हो, ऑटोमेटिक सेमी ऑटोमेटिक भी ले सकते हो, फुली ऑटोमेटिक कटिंग भी ले सकते हो। ऐसे मैं आपको मैनुअल की जगह सेमी ऑटोमेटिक और फुली ऑटोमेटिक ही सजेस्ट करूंगा। वो आप पर डिपेंड है, आप कितना बजट है सब कुछ है, आप वो आप पर डिपेंड है वो कैसे आपने कौन सा मॉडल ले लेना है। वो आप जब हमने नीचे वीडियो पर हमारे नंबर भी आ रहे होंगे, आप उन पर व्हाट्सएप कर कर या कॉल कर कर मशीन की सारी जानकारी भी ले सकते हो। उसके प्राइस भी हम आपको शेयर कर देंगे। बाकी और भी कुछ जो स्पेसिफिकेशन क्लैरिफिकेशन चाहिए वो हम आपको पूरा आपके साथ बात कर बातचीत कर कर पूरा समझाएंगे आपको कैसे क्या करना है। आप हमें जब मर्जी कॉल कर कर, और चाहे अगर कॉल ना उठाया जाए तो आप व्हाट्सएप भी कर कर छोड़ सकते हो। हम आपका जब फ्री होकर आपको उसी वक्त आपको रिप्लाई देंगे, मशीन के बारे में सभी कुछ बताएंगे। तो दोस्तों इससे अब नेक्स्ट वाला जो मॉडल आता है फुली ऑटोमेटिक मशीन है, फोर, जिसको हम फोर इन वन हमने नाम रखा हुआ है। इसका जो प्रोसेस है pinning, folding, squaring and cutting भी बीच ही में हो जाता है। दोस्तों ये इस टाइम बिजनेस जो मॉडल है सबसे बेस्ट मॉडल है, जो है कि जिसका जिसके पास बजट है, ज़्यादा बजट है, जो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकता है। बाकी भी मॉडल बड़ी है, लेकिन इसमें कि प्रोडक्शन आपकी तीन तीन से चार हज़ार कॉपी आपकी एक घंटे में आराम से निकल जाएगी। इसमें है कि सिर्फ प्रोसेस ये है कि आपको कागज़ और टाइटल ये रखना है। आपको वीडियो भी हम दिखा रहे होंगे साथ में, आप देख सकते हो कि ये सिर्फ कागज़ और टाइटल रखना है, पिन भी साथ ही में लगाएगा। टच स्क्रीन पर आपको बस सेट करना है कितनी पिन लगानी है, स्पीड कितनी रखनी है, पूरा आपको साइज क्या है, वो सब कुछ उस पर टच स्क्रीन पर भर सकते हो। आपका पूरा आसान काम है ये। इसमें कि कागज़ टाइटल रखा आपने और आगे पिन करेगा, फोल्ड कर भी कर देगा, एस स्क्वेयरिंग भी कर देगा। फिर लास्ट में जो है कि पहले थ्री इन वन में मैंने दिखाया था आपको कटिंग अलग से उतार कर करना पड़ता था, उसके लिए आपको दो आदमी चाहिए थे। इसमें कि आप सिंगल आदमी ही कर सकते हैं। इसमें कटिंग भी बीच ही में हो रहा है, आप वीडियो में देख सकते हो। इसमें कि पिनिंग, फोल्डिंग, एल स्क्वेयरिंग और कटिंग बीच ही में हो रहा है, आपको दिख रहा है वीडियो में। इसमें कि पूरी कॉपी तैयार होकर बाहर निकल जाती है। और हमारे पास एक अलग मशीन भी आती है जिसका नाम है श्रिंक पैकिंग मशीन। जो अब आपने पूरी नोटबुक तैयार कर ली, ये ऐसे जैसे ये आपकी नोटबुक देख सकते हो, ये ऐसी तैयार हो जाएगी। ये मैंने दिखाई, ये अठारह चौबीस साइज़ की है, जैसे ये ए फोर साइज़ की है आपकी। ये वीडियो में देखा जाएगा आपकी नोटबुक ऐसी रेडी हो गई है। अब आपका प्रोसेस आता है कि जब आपने होलसेलर वगैरह को सेल करना है, सब कुछ करना है, आपको पैकिंग भी करना पड़ता है। उसके लिए आप हमारे पास है श्रिंक पैकिंग मशीन। दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हो उसमें कि आप इकट्ठी जैसे ये सात आठ कॉपी का बंडल लेकर आप उसको पैक कर सकते हो। उससे है कि आपका जंग नहीं लगता, डस्ट नहीं पड़ती, कॉपी की क्वालिटी मेंटेन रहती है। बाद में होता है सिलनल बाहर पड़ी रहे, वैसे तो होता कुछ नहीं है। ये होता है सिलनल लगने का डर रहता है, डस्ट पड़ने का, तो वो है कि पैकिंग कर कर आपका वो सारा डर मिट जाता है। वो है कि वो आप एक साथ में, वो भी एक ऑप्शनल मशीन है, वो भी ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब मैं ये बताता हूँ कि जो रॉ मटीरियल है, रॉ मटीरियल आपको कहाँ से मिलेगा। ये है कि आपको हर जगह से मिल जाता है, हर शहर से मिल जाता है, इसकी कोई दिक्कत नहीं आती। यह है कि आपको आराम से मिल जाता है, चाहे आप सिंगल लाइन लो, two line, four line, math वाला, इंग्लिश वाला, कोई भी आप जो आपको चाहिए आपको सभी मिल जाता है। जो टाइटल है, टाइटल कोई भी अपने नाम का प्रिंट करवा सकते हो, ये आ, अपना ब्रांडिंग जो करवाना है, एड्रेस, जो प्राइस लिस्ट लगवानी है, जो डिज़ाइन है, सब कुछ लिखवा सकते हो। अंदर जैसे इंडेक्स प्रिंट हुआ मिल जाता है, यह कि आपको तो आसानी से मिल जाएगा। और साथ में एक ये लगता है स्टिचिंग मशीन में जो रोल लगता है वायर का, वो आपको ये ये तीन का ही काम है कि आपको जो रॉ मटीरियल में लगना है। चौथा, अगर आप श्रिंक पैकिंग मशीन ले रहे हो तो एक श्रिंक रोल लगेगा बस। ये इतना ही आसान काम है। आप दोस्तों आप लगाओगे तो आपको बहुत प्रॉफिट होता है। जो इसमें कि Twenty five to thirty percent profit है इसमें, मार्जिन है जो आसानी से। जैसे कि आपकी जो ये देख सकते हो, ये नॉर्मल तीस रुपये की जो मार्केट में कॉपी बिकती है अठारह चौबीस साइज़ की, आपको पूरी जो तीस रुपये की थर्टी रुपीज़ की जो मार्केट में बिकती है वो आपको घर में पूरा कॉस्ट करेगी दस हार्डली दस या ग्यारह रुपये की, सारा खर्चा डालकर, बिजली का, लेबर का, पूरा आपका जो रॉ मटेरियल का सारा खर्चा डालकर दस ग्यारह रुपये की पड़ेगी जो तीस रुपये की बिकती है। और आगे होलसेलर को अगर बेचोगे वो सत्रह अठारह की बिक जाती है आराम से। अगर रिटेलर को बेचोगे वो उन्नीस बीस की बिक जाएगी। अगर आप स्कूल कॉलेजेस में दे रहे हो वो तीस रुपये की जो कॉपी होती है वो फोर्टी फाइव में देते हैं I think, उनको आपकी पच्चीस की भी बेच सकते हो स्कूल में। यह कि प्रॉफिट इसमें आराम से बढ़िया निकल जाता है और साफ़ सुथरा काम है। इसको है कि घर पर चाहे किसी भी मंजिल पर लगा लीजिए, कोई वाइब्रेशन नहीं है, आपको है कि पूरा मशीन बेस्ट क्वालिटी मिलेगा साथ में। यह कि आपने जो देख रहे हो यहाँ हमारा फैक्ट्री विजिट कर कर भी हम आप, आप हमारी मशीन देख सकते हो। आप आपको जो मैंने ये समझाया आप यहाँ पर देख सकते हो, हमारे पास यहाँ सभी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। आपको वीडियो में भी हमने दिखाया आएगा, देख लेना कि पूरी मशीन हमारे यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है Amritsar पंजाब में। हमारा एड्रेस नीचे आपको वीडियो में दिख रहा है, आप हमारे व्हाट्सएप को नंबर पर कॉल कर कर या व्हाट्सएप पर मैसेज कर कर भी देख सकते हो। हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिए हुए हैं, आप पूरा देखकर मशीन का हमें कॉल कर सकते हो। फैक्ट्री विजिट कर कर हमारी सभी मशीन देखकर ऑर्डर यहाँ से कर सकते हो। अगर नहीं भी आना आप वीडियो कॉल हमें करो, हम आपको मशीन दिखा देंगे, आप पूरा बेझिझक अपना तसल्ली कर सकते हो। आपको कोई डाउट जो क्लियर करना हो हमारे मैसेज कीजिए, सब कुछ आपको आसानी से रिप्लाई दिया जाएगा, सब कुछ बताया जाएगा आपको कैसे क्या करना है, कहाँ पर करना है, हमारा पूरी आपको डिटेल्स दी जाएगी। और दोस्तों वैसे तो हमने आज आपको नोटबुक का बताया, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए हम और भी इंटरेस्टिंग जो बिजनेस है लेकर आएंगे। आप अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे बेल सब्सक्राइब बटन दबाएं, साथ में बेल आइकन भी दबाएं। दोस्तों हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, हमें भी आप अप्रिशिएट करिए कि हमें भी लगे कि हमारे इंडिया में और बिजनेस लोग इंटरेस्टेड है करने के लिए, तो हम और भी जो मार्केट में बिजनेस चल रहे हैं आपके लिए लेकर आए, आपको सब सारी जानकारी दें, कहाँ से रॉ मटेरियल मिलना है, कहाँ से सब कुछ आपको हम बताएंगे। बस है कि आप हमें अप्रिशिएट कीजिएगा और।
हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए। इससे हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड किए जाएंगे उसकी सूचना आपको।
दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नए नए बिजनेस आइडियाज पहुंचे सबसे पहले आपके पास।